आप सभी लोगों को मालू होगा कि जब भी आपका State PCS Prelims जिसमें आप देखेंगे UPPCS Prelims हो गया, MPPSC, विहार PCS या फिर आपका Civil Service यानि कि UPSC इसका Prelims होता है उसके कुछ समय पहले दरिश्टी IES की तरफ से आपकी कुछ है model paper दिये जाते हैं और आप सभी जानते हैं कि MPPSC आपका Prelims नजदीक है तो इसलिए दरिश्टी IES ने 5 model paper निकाले हुए और आप सभी लोगों को ये भी मालू होगा कि जो नया पाटकरम आया हुआ है नया syllabus आया हुआ है उसके बाद पहली बार paper होने जा रहा है इसलिए आप आप लोग इन 5 paper को देख लें और इन्हें आप लोग दरिश्टी की जो man site है वहां से download भी कर सकते हैं और याद रखिए और भी आपको MPPSC और किसी state PCS के बारे में या फिर आप लोगों को civil service के बारे में जानना है तो आप लोग दरिश्टी IES ने बहुत बड़ी अविस्त सब कुछ समझाया हुए है वहां जाकर आप लोग देखते रहिएगा और इन्हें हम लोग 5G model paper को हम लोग एक एक करके देख लेते हैं तो चलिए model paper first देखते हैं हम लोग और आप सभी लोगों को मालू होगा कि सामान अध्यन paper first इसी के आधार पर आपकी एक तरह से merit list बनत हैं यानि कि passing marks चाहिए होते हैं एक तरह से और वैसे आप लोग ले भी आते हैं आराम से और MPPSC में तो माइनस marking नहीं है ऐसलिए और आराम से ले आते हैं तो यह आप लोग याद रखे चलिए इसमें हम लोग एक एक करके questions देख लेते हैं जल्दी जल्दी देखेंगे भार अगर आपसे questions कभी पूछे कि मानाओने सबसे पहले किस दातू का उपयोग किया था तो आपको याद रखना होगा यह थी आपकी तामा लेकिन सबसे पहले सिक्के किसके बन रेते चांदी के और आप सभी जानते हैं कि आपके देश में हैं चांदी का सबसे जाना उपयोग अबुसर्ण में होता है सोना चांदी दूसरा question पूछ रहा है निमलिकित में से किनिका संबंध बुद्ध के जीवन से है अवंती गंधार कॉसल मगद नीचे दिये के कूट का प्रेयोग कर सही उत्तर चुनना है और याद रखी इस तरह के questions आपके civil service और UPPCS state में जाना बड़े ध्यान से पड़ा करिएगा और मैं तो कहता हूँ दो बार पड़ा करिएगा क्योंकि आते हुए भी आपके questions आप लोग गलत कर वेटते हैं तो इसमें आप देखेंगे एक तो आपका कौसल है दूसरा आप मगद देखेंगे यानि कि इसमें आप लगाएंगे D क्य जानी कि सही नहीं है तो इसमें आप देखेंगे बड़े पिर्माने पर पत्थर की इमारते बनाने का कार आरम हुआ पत्थर की स्थम्म राजिस्थान में तेयार किये जाते थे मौर सिल्फियों ने बहुत विक्चुओं के निवास के लिए चट्टानों को काटकर गुफा है तो इसमें आप देखेंगे B option क्या होगा क्या होगा यादzk रखिए इसमें ौट में आपका A सही है और आपका C सही है और डी सही है लेकिन इसमें क्या रहा था वह असत तो इसमें आप लोग वी लगाएंगे option ठीड है अंगला question क्या पूछ रहा है कुश्य नम्मर चार निमलिखित में से किसने प्राचीन भारत पर सबसे पहले आकमट किया था तो आप सबी जानते हैं कि यूनानी थे यूनानी क्या यूनानी बी ओप्सन बिल्कुल सही है आपका पांच बा कुश्यन क्या पूच रहा है निमलिखित गुफाओं का उनके लेखिकों के साथ मिलान करना है निमलिखित मापकरीब पुस्तकों का गुफाओं कहां से आ गई है कभी कभी हो जाता है तो इन में आप देखते हैं कि डारेक्ट भी इन कुश्यन से ए बोक आ जाती है कि अभी ग्यान सकुंतलम किसकी बोक्स है इसके लेखा कौन है तो आप लोग जरूर याद रखे और आप सभी जानते हैं कि कालिदास की रचनाओं से तो आपके कुश्यन सहर बार रिपीट होते रहते तो इसमें आप देखेंगे कि क्या है सौंदरानंद ये किसकी है ये अस्तोगोस की कामसुत ये आप सभी जानते हैं कि बात से आयन की अभी ग्यान सकुंतलम कालिदास और दस कुमार चरित ये आप देखेंगे दंडी इस तरह से आप देखेंगे कि C option इसमें बिलकुल सही है क्या है बिलकुल सही है अंगला चटवा कुश्चन हमसे क्या पूछ रहा है निमलिकित मैंसे मैंसे एलेक्टोनिक सौपिंग का विसकार किसने किया था तो याद रखिए थे माइकल एल्डरिच यानि की चटवे में भी ओप्सन होगा इसे डाउनलोड करके आप लोग बड़े आराम से बैठके देखते रहना ठेक है और इसकी पीडिया मैंने टेलिगराम पर भी डाल दी थी अंगला कुश्चन पूछ रहा है कुत्व बुद्दीन एवक की डेथ यानि की मौत किस कारण से हुई थी तो आप सभी जानते हैं कि चौगान पोलो खेलते समय घोड़े से गिरने के कारण तो इसमें डी ओप्सन आपका बिल्द सही है अंगला कुश्चन आठवा मनसबदारी परणाली के संदर्म में निमलिकित में से कौन सा कथन सही नहीं है क्या पुश्चन आए सही नहीं है यानि कि गलत है तो इसमें आप देखेंगे मनसबदारों को बेतन नगत में न देकर जागीर के रूप में दिया जाता था बिल्कुल सही है वही दस्तावेश को जमा दामी के नाम से भी जानते थे ये भी आपका बिल्कुल सही है साय जहा के समय मनसबदारी विवस्ता सुजारू रोप से नहीं चलपा रही थी तो ये आपका गलत है आगे चलकर मनसबदारों का बेतन सालाना की जगें माहवारी प्रवाने पर कर दिया गया था ये बिल्कुल सही है लेकिन आप सभी जानते ही कि इसमें कौन सा सही नहीं है पूँच रहा है तो आप देखेंगे C ओप्सन होगा आट का C अंगला कुशन है नौबा वेटिस द्वारा किस भारती है राज जी का अधिगेंट कुसासन की अधार पर किया गया था तो ये तो कुशन सा आप देखते हैं कई बार पूँचा जा चुका है कई परिक्षाओं में और ये है आपका अबद क्या है अबद 9 में आपका B कुशन 10 बार है हमारे सामने ये आपकी संस्था पक हो गए ये संस्था हैं हो गई ये आप से पूच लेगा कि सुरंद बनर जी किस संस्था से जुड़े हुए थे ये आप से कुशन उल्टा करके पूच सकता है कि इस संस्था के संस्था पक कौन थे तो आप लोगों को दोनों तरफ से याद रखना होगा सुरंद नाथ बनर जी आप सभी जानते हैं कि इंडियन एसोसियेशन से जुड़े हुए थे जस्टिस रानाने आप सभी को माल होगा कि पूना सारजनेक सभा से जुड़े हुए थे M.V. रागवाचारी मदरास महाजन सभा से जुड़े हुए थे फरो साहमेता एक Bombay Presidency Association से जुड़े हुए थे यानि कि इसमें आप तीसरा यानि कि C लगाएंगे यह उप्सन क्या लगाएंगे? C, आप्सन, सही है इसमें आपका अगर आप से पूँचे कि Bombay Presidency Association के संस्थाफ़क फरो साहमेता इंडियन एसोसियेशन सुरेणनाद बनर जी फूना सारविनिक सभा इसमें जस्टिस रनानी मद्रास महाजन सभा MB राकवाचारी ठीक है? यह आप लो याद रखे अंगला कुश्यन है E Governance पहल की करियार्वन में उतकिष्टता को बढ़ावा देने ही तू मद्देश के किस बिभाग द्वारा पुरुसकार पिदान किया जाता है? तू याद रखे यह बिज्ञान एवं परोदग की बिभाग याने कि 11 में आप लोग C लगाएंगे 11 में क्या लगाएंगे? C ओप्सन 12 वा कुश्यन है नागर, देवेड और वेसर यह क्या है आके? तो आप सभी जानते हैं कि यह भारती मंदिर वास्तुकला की तेन प्रमों सैलिया हैं, सैलिया हैं, ठीक है? C ओप्सन आपका बिल्कुल सही है वारे में C पिच्छन बेरोजगारी का सामान अर्थ क्या होता है? तो इसका सीधा सा मतलब होता है कि स्रेमोकों की जो सीमान्त उत्पादक्ता होती है वो सोन होता है कि काम करने के बाद भी रिजल्ट नाना सीदी सी अंगला कुश्यन निमलिकित में से 14 वे वित्तायूब की अध्यक्ष थे तो ये थे आपके वाईवी रेड़ी और 15 वे की कौन है? आप लोग नीचे लिखिएगा इसी ओप्सन में आप देखेंगे तो मिल भी जाएगा आपको अंगला कुश्यन हम देखते हैं 15 वाँ क्या पूँछ रहा है 15 कुश्यन? ये आपकी सम्तियां हो गए और ये आपके विसाय हो गए आप सभी देखेंगे कि सम्तियों से विसाय से भी आपके कुश्यन्स कई बार पूँछ लेता है ऐसे पूँछता है कि रंग राजन सम्ति का सम्मद्ध किस से था? नर्सिम महम सम्ती का संबन्दि किस से था तो ये भी आप लोग बड़े अच्छे से याद रखेगा नर्सिम आप देखेंगे रंग राजन सम्ती तो ये आपको मालू होना चाहिए P.S.E. में सेरों का बीनेवेस करने से संबन्दित था नर्सिम महम सम्ती तो ये आपको मालू होना चाहिए बैंकिंग सुधार से संबन्दित थी केलकर सम्ती केलकर सम्ती एक कर सुधारों से संबन्दित थी मलोत्ता सम्ती एक बीमा सुधार से संबन्दित थी तो इसमें आप लोग क्या लगाएंगे C ओप्शन पंद्रह में C अंगला कुश्चन है हमारा 16 अर्थवे उस्था तरलता संजाल में तब होती है जब क्या होता है? जब इसमें बॉन्ड पर दिये गए ब्याज की दर नियून तम हो तो ए ओप्सन आपका सही होगा राष्टी मानाओदिकार आयूक की पितम अध्यक्ष पहले सबसे पहले अध्यक्ष कौन थे? तो यह तो आप लोगों को आंसर रटा होगा रंगनात मिसरा 17 में C कुश्चन 18 निमलिकित में से एमबर बॉक्स, बिलू बॉक्स और ग्रेंड बॉक्स सबसेटी संबन्दित है यह सभी आप लोग जानते हैं कि यह डवलू टी ओ अठारे में अठारे में डि आपका ए याद रखे इस तरह के जो भी आपके डवलू एचो हो डवलू टी हो, इस तरह के संगठनों से भी आपके कुष्टन्स, दो-चार कुष्टन्स आते रहते हैं हर बार तो इन संगठनों को भी आप लोग अच्छे से पढ़ लीजेगा अंगला कुष्टन हमारे सामने मत्यपिदेश महिलाययोग की प्रकिती कैसी है तो आप सभी जानते है कि सामभिधिक सम्मिधानिक मतलब होता है सीधाजा की सम्मिधान के अनुसार उसकी उस संस्था की स्थापना की गई है या सम्मिधान के किसी अनुछेद में उसका बर्डन आपको देखने को मिलेगा जैसे आप लोग बित्त आयोग देख लीजे चुनाव आयोग देख लिए, यह संविधानिक संस्था है, लेकि यह आपकी संविधिक संस्था है, क्योंकि अधीनियम के तहत एक तरह से स्टापना होती है, अंगला कुछन पूछ रहा है कि केंद्रिय सतर्कता आयोग में अधिक्तम सदसों की संख्या क्या होती है, तो तो इसमें आप देखेंगे बिधी का सासन अमेरिकी संविधान से, सदनों की सयुक्त बैठक ऑस्टेलियाई संविधान से, समानता और बंदुत्ता फ्रांसी संविधान, बिधी द्वारा इस्थापित पिक्रिया जापानी संविधान, लेकिन सही सुमलित नहीं है, तो इस में कितने राज जो संग राज्य चेत रहें तो आज सभी जानते हैं कितने हैं अभी करेंट में जुलाई दोहजार 21 तक 28 राज्य हैं आठ संग राज्य चेत रहें आप लोगों को ये बड़े अच्छे से मालू होना चाहिए अंगला कुशन पूछ रहा है तेज ये आपके सभी जानते हैं कि आपका 14 से लेकर 18 तक दिया गया सोतनता का अधिकार 19 से 22 सोसन की विरोद अधिकार ये आप जानते हैं 23 से 24 धरम की सुतनता का अधिकार 25 से 28 तो इसमें आप लोग क्या लगाएंगे क्या लगाएंगे ये अप्शन बिलकुल सही है आप सभी जानते हैं कि जब आपका समिधान बना तो असाथ आपके मौलिक अधिकार हुआ करते थे लेकिन 44 वे समिधान संसोधन द्वारा आपका जो संपत्ति का मौलिक अधिकार था इसे हटा दिया गया है अब इसे कानूनी अधिकार बनाया गया है ठीक है यह आप लोग याद रखेगा भारत का राष्टपती आपातकाल की उद्गोशना करता है तब कर सकता है जब ऐसी उद्गोशना करने के लिए संग के मंतरी मंदल का नेड़ाय उसे लिखेत रूम में संसुचित किया गया हो और आप सभी जानते होंगे कि राष्टपती की अपनी कोई सकती नहीं होती बास्तों में क्योंकि आप जानते हैं कि किसी जिस पाइटी के पास बहुमत होता है उसी का पक्ष का एक तरह से राष्टपती चुना जाता है क्योंकि आप जानते हैं कि जो लोकसभा, राजसभा और विधानसभा की जो निर्वाचिस सदस होते हैं यही राष्टपती का चुनाव करते हैं तो आप समझ सकते हैं कि क्या इस्तिती रहती होगी तो यह आप लोग याद रेखेगा तो मंत्री परशद की सलाय पर ही काम करता है एक तरह से पच्चीस कुश्चन क्या कह रहा है भारत में राजपाल की पत के समझ में निमलिकित में से कौन सा कथन सही नहीं है क्या पूँछ रहा है सही नहीं है एक ब्यक्ति दो या अधिक राज्यों का राजपाल नियुक्त हो सकता है बिल्कुल हो सकता है यह बिधान सबा अध्यक्ष को संबोधित त्यात्वत देकर अपना पद त्याग कर सकता है यह बिल्कुल गलत है राजपाल की नियुक्ति के लिए नियुन्तब 35 वर्स की आयू ने श्चित की गई है बिल्कु सही है राजपाल अपना पत गहन करने के से अपने पहले उच न्याले की मुखनयादीस के समक्च सपत लेता है तो यह आपका तीनो सही है A, C, D लेकिन B आपका गलत है लेकिन गलत ही पूँच रहा है इसमें तो आप क्या लगाएंगी? B ओप्शन तीक है? यह आप वो याद रखिए अंगला 26 वा कुश्चन क्या पूँच रहा है? धन विदियक के सम्बंद में निमलिकित निमलिकित किसी कर की अधिरोपन उन मूलन माफी परिवर्तन या फिर वी निमन से सम्बंदित प्रावधान हो धन विदियक में भारत की संचेत निधी और भारत की आकस्मिक्ता निधी की अभी रक्षा से सम्बंदित उबंद हो धन विदेयक भारत की आकस्मिक्ता निधी से धन के वीनियोजन से संबन्धित हो धन विदेयक भारत सरकार द्वारा धन की उधाल लेने या कोई पित्याभूती देने के वीनियमन से संबन्धित हो तो इसमें आप याद रखे आपका C होगा गलत C सही नहीं, बाकि A, B, D सही है तो इसमें क्या लगाएंगे? C, क्योंकि क्या पूँचा है? सही नहीं है ठीक है? 27 कुर्चन राज्य मंत्री परसर सामोहिक रूप से किसके पिती उत्तरदाई होती है? यह सभी आपको माल होगा विधान सभा के और आप देखते हैं लोगसभा में लोगसभा के नेमलिकित योगुमों में से कौन सा सही समलित नहीं है पूँच रहा है यह आपके अनुचेद हो गए? यह सम्मंदित राज्य हो गए अनुचेद 371 महराष्ट गुजराद की बात करता है तो यह आपका सही है अनुचेद 371 यह आपके नागल एंड से सम्मंदित है बिल्कु सही है अनुचेद 371 भी यह असम से सम्मंदित है बिल्कु सही है अनुचेद 371 C यह आपका मद्विदेश से सम्मंदित नहीं है टेक है? तो इसमें आप क्या लगाएंगी D क्योंकि सही सुमलित नहीं है पूँछ रहा है तो D आपका option होगा इसमें कुशियर नमर 29 पंचयायती राज जी की विकास की संदर में निमलिकी सम्तियों में की गठन को आपको कालनुकिरम में विवस्तित करना है क्या करना है विवस्तित करना है एक तरसे से असोक मेहिता सम्ति बलवंत राय मेहिता सम्ति एलम सिंग भी सम्ति जेवी के राव सम्ति तो सबसे पहले तो यहीं याद रखिए कि यह सभी सम्तियां आपकी पंचयायती राज विवस्ता से जम्मन देते हैं ठीक है यह आप लोग याद रखेगा तो सबसे पहले तो आप देखेंगे बलवन्त तरा मेहता सम्ति आती है फिर आपकी एसोग फिर आपकी जीवी किराओ फिर आपकी L M सिंग भी ठीक है? 2 1 4 3 2 1 4 3 यानि कि आप लगाएंगे C option 29 में C फिर आता है आपका अंगला 30 question सूची एक सूची दो को आपको सुमलित करना है तो एक तो आपके एक तरफ आपको देखने को मिल जाएगा भारत के सम्मिधान में संसोधन और विसाय किस विसाय से संबंदित है तो आप सभी को मालू होगा कि 22 बावा समिधान संसोधन अदिनियम 1985 में हुआ था और आप सभी जानते हैं कि ये दल वदल के आधार पर आयुगेता से संबंदित हुई था और आप सभी को मालू होगा कि 10 वी अनसूची इसी यानि कि बोट डालने की आयू अठा 21 बर्स से कम करके 18 कर दी गई थी तो आप समझेंगे कि 61 समिधान सो सुधन के पहले अगर आपकी आयू 21 बर्स होती थी तभी आप लोग बोट डाल पाते थे आज ये आप देखते हैं कि आप 18 साल के हो जाते हैं तो आपके पास बोटर जालते हैं और एक है आपका 86 बास अमिधान संसो दन तो आप देखिए सिक्षा का अधिकार इसके तहत आप देखेंगे आर्टिकल 21 का जोड़ा गया था तो यह भी आप लोग याद रखिएगा तो इसमें कौन सा अप्शन लगाएंगी तीस में इसमें लगाएंगी आप तो बी क्या बी ठीक है अंगला कुश्चन क्या पूच रहा है 31 भारा सरकाद वारा मेगा पूर पार्क की अउधारना को पुरोसाहिद करने का मुख उद्देश क्या है इसका तो याद रखिए इसका मुख उद्देश है खाद पिसंस का उद्देव के लिए उत्तम आउसर प्रचना सोविदा उपलब्द कराना और खराब होने वाली पदार्तों की अधिक मात्रा में प्रसंस करने हो और अपव्याए घटाने ही तू तो इसमें A और B दोनों सही है यानि की D option आप लगाएंगे इसमें ठीक है ताबमान के परिवतन के कारण बाई मंडल का अब बर्तनांग बदल जाता है तैंतीस कुष्चन तैंतीस क्या पूछ रहा है किसी सुस्क सेल में बिद्धुत का उत्पादन होता है यह भी आप लोगों को माल होगा रसाइने कूर्जा से होता है यह उप्शन बिल्कुल सही है अंगला कुष्चन है हमारे पास 34 LIGO का क्या मतलब होता है इसका तो इसका मतलब होता है लेजर इंटर फेरो मीटर ग्रेविटेशनल वेब आपजर बैटरी तो इसमें आप लोग 34 में यह लगाएंगे ठीक है अंगला कुष्चन है हमारे साथ 35 सूची एक सूची दो को सुमलित करना है यह अमल के नाम हो गए और जिसमें पाया जाने वाला जिसमें पाया जाता है वो हो गया तो फॉर्मीकम्न क्या है फॉर्मीकम्न आप सभी जानते हैं चीटी के डंक में होता है केलसियम हाइड्रोकसाइड यह आप देखते हैं चूने के पानी में टार्टरीक अमल साबुन में माप करिए साबुन नहीं इमली में देख रहा है इस तरफ चार ओप्सन दे दिए इस तरफ पाँच ओप्सन दे दिए तो टार्टरीक अमल आपका इमली और अंगूर में सोडियम हाइड्रोकसाइड यह आप देखेंगे साबुन में टेक है तो इस तरह से पाँच बादों आपका खाली हो रह गया देने का मतलब क्या रहा है इनका मुझे यही समझ में नहीं आया चलिए एक अनभी उच करने के लिए दे देते हैं तो इसमें आप लोग 35 में यह लबाएंगे 36 कुशन क्या पूच रहा है नेमलिकित में से कौन सा विटामिन और उसकी कमी वाला रोक सुमलित नहीं है तो राईव फिलेविन इससे क्या होता है इसकर बी रोग नहीं होता है नियासिन, फिलाग्या यह चर्मगराय यह होता है तो कुब फरावल, जनन छमता की कमी तो इसमें आप लोग यह गलत होगा ठीक है क्या होगा यह गलत होगा 36 में ए 37 वन्ना किराई पेट्ट्या इंटर्नल भिलू पद जो समाचारों में उल लिखित रहते हैं निमलिखित में से किस से संबन दी थे हैं ए आप की हैं साइवर हमले से आप देखते हैं रहते हैं साइवर अटेक होता रहता है 38 कुश्चन एलेक्टोनिक्स और कम्प्यूटिंग के छित में कौन सी परोध की सिलीकॉन को फितेश थाबित करेगी कारवन नेनो ट्यूब सी एन टी को पतली फिलिम ट्रांजेस्टरों के साथ जोड़ा जाना यानि कि ये ओप्शन आपका विल्कुल सही होगा इसमें 49 मद्पदिस के किस जली में रेलवे सिलीपर बनाने का कार खाना है ये तो आप रटा होगा आपको सिहोर ठीक है डिश्टिक है आपका जिला है एक सिहोर मांडू में अवस्तित नहीं है मांडू में क्या आवस्थित नहीं है हिडोला महल है जहाज महल है रोबमती महल है लेकिन जहांगीर महल नहीं है तो इसमें क्या लगाएंगे आप लोग D option 41 मद्धपदेश का अधिक्तम अनुसूचित जाती पितीसत बाले जिले कौन से है अनुसूचित जाती पूँच रहा है अनुसूचित जन्जाती नहीं पूँच रहा है यह आप लोग जरूर याद रखेगा इसमें आप देखें कि जाबूआ अली राजपूर मंडला 41 में आपका B जाबूआ अली राजपूर मंडला मद्पिदेश का सबसे बड़ा गुफा समगों कौन सा है तो यह तो आप लोगों को मल होगा भीम बैटका की गुफाय मद्पिदेश में पंचायती राजपूर दिनियम सरपिथम कब लाग हुआ 1962 में 1962 में लेकिन याद रखिए और आपका जो पंचाय तेहतरवा समिधान संसोधन हुआ था वो सबसे पहले आपका मद्पिदेश में ही लागू हुआ था तो यह भी आप लोगों को याद रखना हो अगर आप से पूछे कि तेहतरवा जो समिधान संसोधन हुआ था यह सबसे पहले किस राज में लागू हुआ था इसके तेह तो याद रखी मद्पिदेश ही था एंपी जवालीज 1956 में गर्खिद मद्पिदेश मंत्री मंदल में पिता महला कैमिनेट मंत्री कों थी यह थी आपकी पदमाबती देवी 24 में आपका ए चेठपल्प्ल के दरेश्टी से मद्पिदेश का सबसे बड़ा संभाग चेठपल की दरेश्टी से जबलपूर और जंसेंख्या की दरेश्टी से इंद ओर सार्धा की मंदिर के लिए पिसेद मीहर निमने मैं से किस चली में आता है सतना में किसमें सतना में यह आप लोग जरूर याद रखे कहते हैं कि यहाँ जो मनोती है मांगी जाती है वो मिलती है जाके देख लीजिएगा मतबद इसका राष्टी उद्यान काना किसली किसली में है यह आप सभी जानते हैं मंडला में 47D नरेंद लेंदर वनी के संबंद किर्किट से किससे किर्किट से 49S निमलिकित में से कौन सा एस्टेडियाम रीवा में है ठाकुर रणमसी एस्टेडियाम बड़े ही सरल कुश्टंस है बापाल में सिद भारत ज्ववन की बास्तुकार चाल्स कोरिया बड़े ही आप देख सकते हैं इस तरह के questions का यह लगते हैं सरल तो यह वहाँ बैठते हैं फेपर में तो cut in हो जाते हैं वो बिलिस ट्राफी की skill से सम्मन्दी थे यह आपकी cricket से नेमलिकित में से किसे आधुनिक रोवुटिक्स से का पिता कहा जाता है तो याद रखिए हैं आपकी जोसेप एंजेल वरगर ठीक है यह उप्सन आपका बिलकुस सही है 53 पिधान मंत्री गरामीड डिजीटल सक्षरता वियान भारत सरकारी की पहले किसकी यह आपकी गरामीड शेत में रहने वाली लोगों को डिजीटल साथ चलत बनाना एक तरह से ठीक है गाओं में क्यूंकि आप जानते हैं मोबाइल तो सबके पास होता है लेकिन जीमेल भेजबाना यह कई लोगों को मालू नहीं रहता है फेस्ट्बुक चलाना सब जानते हैं लेकिन अंगला है चंगुन इंटरनेशनल एसोसियेशन ओफ एथलेटिक्स फेडरेशन का मुख्याल है कहा है तो यह आपको देखने को मिलेगा मुना को ठीक है लेकिन आप देखते हैं कुरोना महामारी के कारण 2021 में हो रहे हैं ठीक है महामारी ने बहुत प्रभावित किया है आप सभी जानते हैं अंगला कुशन है हाल ही में किसने राष्टी अनसूची जाती आई कि अधिक्ष के रूम में काम समाला है तो यह हैं आपकी बिजय सांपल आने है ठीक है चपन बी संतावन बारे 22 परवड़ी 2021 को किस केंदर सासे पिदेश्क में राष्टपती सासन लगाय गया था तो याद रखिये था पुदू चेरी फिर आउसके बाद आपने देखा सरकार गरने के बाद राष्टपती सासन उसके बाद आपने देखा चुना हुए वहाँ और बीजेपी ने अपनी सरकार बना ली किसी पार्टी अन्र पार्टी के साथ मिलकर अंठावन कुषण भारत की राज्यों कर नेमलिकेत में से कौन सा यह कुम सबसे पूर्व और सबसे पष्ट्पर राज्य को एंगित करता है सबसे पूर्व और सबसे पष्ट्प तो इसमें आप सभी जानते होंगे तो अरवडा चल पिती सबसे आपको पूरू में देखने को मिलेगा सबसे पस्टे में आपको गुजराद D option बिल्कुल सही भारत में परवड़तों के अउस्थान पर विचार करती हुए बताएं कि निमलिकेत में से कौन सा एक दच्छन से उत्तर की ओर सही करम है तो इसमें आप लोग देखेंगे इसमें दोडा बेटा, विध्याचल, दोलागिरी, कैलास यानि कि उन सट में आपका B साट निमलिकेत योगों में सही समलित नहीं है पूँच रहा है बंदरगाहों से सम्मधी तत और सहर हो गई तो इसमें कौन समलित सही नहीं है चाइल्ड लॉब पाइडिसन कांडला बिल्कुल सही है नदिय पतन कोलकाता, किंतिम पतन इन और, प्राक्तिक पतन चैन नहीं तो इसमें आपका D होगा 61 निम्लिकित में से कौन सा एक पश्चिम की और बहने वाली नदियों का और उनकी नदी बेसनों के घट दे आकार के आधार पर सही अनुक्रम है 61 नर्वदा, ताप्ति, माही, सावर्वति 61 भारती मानसून के सम्मध में निम्लिकित में से कौन से कथन सही है कौन से कथन सही है ये तीन कथन दीए गए और नीचे ओप्सन है आपकी चेरी बिलोसम करनाटक में मानसून पूरवे बोचार का विस्ष्ट पिका रहे है मानसून में बेवगता और अंतराल जेक तरवा की गतिसील परकिती के कारण आते है तमिलनाडू तटिया अंतरपिदेश के भाग और करनाटक के भाग में उत्तरपूर्वी मानसून यानि की लोटते हुए मानसून के कारण बसा होती है भालती ओ महादीप का यह भाग उत्तरपूर्व पवंत अंतर द्वारवत वित होता है तो बिल्कुल सही है तीनों आपके बिल्कुल सही है तो इसमें आप लोग क्या लगाएंगे डी ओप्सन क्या लगाएंगे डी 62 में डी 63 भारत के निम्लिकित में से किस राज में सरबादिक बन अच्छा दिते हैं तो यह आपको देखने को मिलीगा मद्ध प्रेश इमपी सूची एक सूची दो को सुमलित करना है सिचाई सक्ती परियोजना होगी यो नदी किस नदी पर कौन सी परियोजना है यह पूछना है भागडा नागल यह आप जानते हैं भागी रथी पर है दुलहस्ती ये आप सभी को मालोगा चंद्रा नदी पर है हीरा कुंड महा नदी पर टेहरी सतलज नदी पर इसमें आप लोग C लगाएंगे जनगरना 2011 के अनुसार लिंगनपात के समद्धे में भारत में राज्यों का सही औरो ही क्रम क्या है और याद रखे जनगरना से आपके एक दो कुष्चन साती रहते हैं इन सबकों हम लोगोंने विस्ताज से पढ़ा हुआ है तो पढ़ लीजेगा आप लोग आंध्यपिदेश, उत्तराखंड, पष्चि मंगाल और मध्यपिदेश मध्यपिदेश में 931 आप लोग देखते हैं और सबसे अच्छा लिंगनपाथ है आपका केरल का और सबसे बुरा हर्याना का यह भी याद रखे 26 वीडियो कॉन्फेनसिंग क्या है तो आप सबी जानते हैं यह तो करते रहते हैं दूशनचार प्रोधविक का उपयोग करती हुए विडियो कॉल कफरी चालन करना ठीक है सूची एक सूची दो को सुमलीद करना है है आपको सूची एक, सूची दो को क्या करना है? सुमलित करना है तो इसमें आप लोग देखिए गहन किरसी तो इसमें आप लोगों को देखने को मिलेगी कि गहन किरसी बहुत छोटी जोतों के साथ दो या तीन फसलों और भली भाती उन्नत पसु पालन करना ठीक है? उसके बाद आप देखेंगे बिस्तित किरसी बड़े आकार के जो खेतों के साथ उच्चे यंत्री किट करना ठीक है? यह है आपका B1 से मिलेगा फिर आप देखेंगे इस्ताना अंतर्ण किरसी इस्ताना अंतर्ण किरसी आप सभी जानते हैं कि एक लंबे समय तक परती छोड़ना और अधिवास करना एक जगह आप लोगोंने खेती कर लिया वोसे छोड़ दीजे दूसरी जगह चले जाएए आधिवासियों में अधिक देखने को मिलेगी मिस्तरित फसल यह आप देखेंगे मध्यम आकार की खेत पसुपालन के साथ फसल और अंतर फसल और फसल चक्रन भूमद्य सागरे किरसी यह आप देखेंगे अती बरिष्टी किट वाडिचिक किरसी ठीक है तो इसमें आप लोग वी ओप्सन लगाएंगे अंगला कुश्चन है अर्सट निमलिकित में से धरातलिये पाउनों पर विचार करना है आपको निमलिकित में से कौन सा भूमद्रेखा से धुर्व की ओर और इन पाउनों का अधर सीकर्ट भूमंडली अपिती रूप है तो इसमें आप देखेंगे डॉल्डरम उसके बाद आप देखेंगे ब्यारे पारिक पाउने फिर पश्च्मी फिर आप देखेंगे धुर्विय पाउने तो इसमें आपका A option निमलिकित में से कौन सा एक परीतन एको सिस्टम के अंतरगत अजयबिक घटक नहीं है तो आप सभी को वाले होने चीज़ में तामान है आदिता है लेकिन अप घटक नहीं है इस थलागती भी है तो इसमें आपका 59 में C होगा क्या लगाएंगी अप घटक निमलिकित में से योगमों में से कौन सही समलित है सही समलित पूच रहा है माधव गाड़ गिल समती पश्मी गाटों का सरक्षन से सम्बंदी थे बिल्गु सही है इंजेती श्री निवास समती राष्टी खिल कोड से सम्बंदी थे कस्तूरी रंगन समती पश्मी गाटों के सरक्षन से सम्बंदी थे तो इसमें आप लोग D ओप्शन लगाएंगे सत्तर में आपका तीनों सही हैं बिल्कुल यह नहीं भी रट लेजे परकोसी पोशन के फिरकारों को उनकी विवरण के साथ सुमलित करना है आपको यह परकोसी पोशन है और विवरण के पिकार है आपकी इनमें क्या पूछ रहा है मिर्त जीबी तो यह आप देखेंगे मिर्त जीबी यह बे घटक होते हैं जो अनमेंट जीबों के सरी से जटिल कार्भनी पधारतों का भिक्तन कर्स अपने उपियोग के लिए उर्जा मुक्त कलते हैं इन्हें आप लोग क्या टहते हैं मिर्त जीबी ठीक है पर जीबी पर जीबी कौँन होते हैं तो ये पर not yaroney वो होतें जिनने आप देखें गिन रिस अजीबिंगों के अंदर आ उनके उपर जीने आसदा से का आ जाताए कि निवास करते हैं उनके उपर और उनके आसदर और पोसक तत्त पराप्त करते हैं फिस तिस प्र प्राफत पोजों से ठीक है और सह जीवी सहजी भी यह आप देखेंगे सहजी भी नाइटोजन इस तरीकन जैसे लेगियों मैं बात करते हैं ठीक है और कीट भक्ची केट भक्ची यह आप देखेंगे घट परणी पौधा तो इसमें क्या लगाएंगे सी एकत्तर में सी इनने डाउनलोड करके आराम से बैठके देखते रहा करिएगा यह आपके सूची एक सूची दो को समलित करना है वनिजीब अभ्यारन हो गए और यह राज्च हो गए आपके तो इनमें आपको बताना है डालमा डालमा यह बनिजीब अभ्यारन कहाँ देखने को बिलेगा यह आपको देखने को बिलेगा जहारखंढ में वीतर कनिका यह आप सभी जानते हैं कि उडिशा में देखने को मिलेगा पचमडी यह मत्यफेदेश वायनाड एकिरल में या नहीं कि इसमें आप लो ए ओप्सन बिल्कुल सही है बात्तर में. कुश्यन तेहत्तर, क्या पूछ रहा है? फरवरीं 2021 में भारत की किस सहर में देश का पहला बेट लेंड सरक्षर प्रबंदन केंद खोलने की घोशना की की है? तो याद रखी यह है आपका चेंड नहीं, यह ओप्सन बिल्कुल सही है. हाली में 150 साक्षर्ता कि लक्ष को प्राप्त कनने वाला देश का पहला जिला कौन सा है? यह है आपका देहरादून, उत्राकंड का देहरादून, चोहत्तर में A. अंगला कुशन मद्वदेश की मुख सचीब कौन है? तो याद रखी यह हैं आपके एकवाल वेंस, अभी आपके बदले हुए हैं, तो 75 में C. 76, भारत की पहली होट एयर, वैलूम सफारी का सबारम? यह आपको मालूब होना चाहिए, ओमरिया में, MP का एक जला है ना, ओमरिया, वहीं की बात हो रही है, नेमलिकित में से 2020 में, बेटेन में, बिलू पलाग से सम्मानित होने बाली पहली भालती है, मूल की महिला बनी, कौन है यह? यह है आपकी नूर इनायत खान, यानि की 77 में आपका डी है, क्या है? डी, मद्बदेस केबिनिट ने आदिम जाती का लियार विभाग का नाम बदल कर क्या कर दिया गया है? तो इसका नाम रख दिया गया जन जाती है कार विभाग, 78 में आपका ए, 89, खजुराहु नित समा 2021 का आउजन के साओधी के दौरान किया गया? तो यह तो आप लोग देखते हैं हर साल होता रहता है, यह आपका 20 फरवरी से 26 फरवरी 2021 के बीच, 89 में C, अंतरिक्ष फ्रोधगी की और अनुपियोकों के चित में इनोवेटिव, रिजर्व एटिटिउड, एटिउड को बढ कराबा देने के लिए कहा पर Space Technology Incubation Center इस्थापित किया जा रहा है? तो याद रखी यह आपका रावर के लामें, ठीक है? अस्ती A, 81 भारत की मुख निर्वाचन आयूत की पदावधी, तो यह आप सभी जानते होंगे, यह आपका है 6 वर्स या 65 वर्स की आयूत, जो भी पह जो आपके नए एक तरह से टॉपिक बताए गया है, इन टॉपिक से questions तो पहले भी पूछे जाते थे, लेकिन आपने दे दिया कि इस बार उनोंने clear कर दिया, कि मैसा अंस्थानों से questions पूछेंगे, तो मुझे लगता है कि कम से कम 7-8 questions तो आने की पूरी संभावायन से, इन संभी संगठनों को आप लोग एक बार अच्छे से कवर कर लिजीगा, बहुत ही सरल सभी संगठन है, आप लोग एक से दो बार अगर अच्छे से पढ़ते हैं, तो complete भी हो जाते हैं, तरह से, संग लोग से वायोग के बरतमानत धिक्ष, A, B आप लोगों कुमाल होगा, पि यह जी द्वारा पालन किया जाता है, तो यह आप देखेंगे सारजनिक धन को धन की प्राप्ति और निरगम का नियंतन करना, और यह सोनिचित करना की सारजनिक राजस राजकोस में जमा हो, यानि कि 83 में आपका D, नीती आयोग से संबंदित इन में से कौन सा कथन सही नही है, क्या पूछ रहा है? सही नहीं है, भारत की पिदानमंतरी नीती आयोग के पदयन अध्यक छोते हैं, बिल्कु सही है, और आप सभी जानते ही कि पहले योजना आयोग हुआ करता था, योजना आयोग को भी कोई एक तरह से इस्थापित करके आपका नीती आयोग हुआ लोग याद रखी इनसे questions आता है, यह सही है आपका, नीती आयुक का उद्धिस सतत्विकास लक्षों को प्राप्त करना उद्धिस के सहकारी संगबाद को बढ़ावा दिना है, बिल्कुर सही है, नीती आयुक में 60 पूड कालिक सदस होते हैं, यह आपका गलत है C, यह कारिका होनी चाहिए, तो याद रखी बाल कल्यार संबर्धन के लिए कार किस से जुड़े हुए हूँ, एक तरह सी, 85 में आपका C, 86 मद्धपिदेश की पिथम खेल नहीं थी, पिथम पूच रहा है, तो याद रखी एती 1989 में, ए ओप्षन बिल्कुल सही है, 87, पिसेद भारती पर परमाडू बहुत की विज्ञानिक, एबम याद की अभियानता अनिल काकोद कर कजनम स्थान, तो यह थे आपके बढ़वानी से, कहां से बढ़वानी, MP में ही पड़ता है, ठीक है, भारती यह आयोविज्ञान अनुसंधान परशद का मुख्याले, यह आप देखेंगे न नई दिल्ली में, 21 अपरेल 2021 को जारी किये बैस्वेक कूर्जा रूपांतन सूचकांग 2021 में भारत को कौन सा इस्थान दिया गया, तो 87, 87, B option सही है, 90, मद्द काल में परमारवंस का सासन चित था, याद रखिए मालवा के चित पर, अंगला कुशन मद्देश से प्राप्त से एरन अभी लेक किसे गुप्त सासक से संबंदित था, तो याद रखिए भानु गुप्त, ठीक है, सती पिथा के एक तरह से अब इसमें साक्ष मिलते हैं, नर्वादा सौन घाटी कहां इस्ते थे, यह आप देखेंगे मालवा और सत्पुडा के बीच में, D option आपका सही ह थांग टाक किसे राजिकमार सलाट, यह आप देखेंगे मडी पुरका, पूर्वोत्तर भारत का राज है, कुश्चन निमलिकित आपको यह निगम है, स्थापना है निकी, और इनमें बताना है आपको सही बताना है, तो इसमें आप देखेंगे मद्विदेश स्टेट को ओपरेटिव डेरी फेडरेशन लिमिटेड, 1980 में इसकी स्थापना हुई थी, मद्विदेश लगूद्योम निकम 1961 में, मद्विदेश बस्त निकम 1972, मद्विदेश राजबन विकास निकम 1975 में एक करम से लगे ही हुए हैं, तो इसमें आप लगाएंगे C option बिलकुल, कुशन है 95, मद्विदेश में सबसे बड़ा आकस वाणी कहां स्थापित किया गया था, तो यह आप देखेंगे, इन दौर में सबसे पहले ही किया गया था, मद्विदेश में सबसे पहले इन दौर म हैं, मद्विदेश के सांस्कितिक समारो और आयोजन स्थल कहां कहां होते हैं, तो यह भी आप लोग, यह भी कुश्चन्स कई बार पूछ लेता हैं, इन से, टांसें समारो, आप सभी जानते हैं, कालीदा समारो, और जन, खजरा जन, इन दौर, अमीर काँ समारो, ई, महा करी खजुराहो नित समारो चतरपूर में होता है चतरपूर देखिए एक बात बताऊं आपको जो खजुराहो देखने को मिलेगी जगए यह आपकी चतरपूर जिली में पड़ती है तो यह आप लोग जरूर याद रखिएगा ठीक है? क्योंकि इससे questions आने की संभावना भी रहती है अंगला है 98 question इसमें क्या लगाएंगी? आप लोग C लगा दीजेगा मापकरीर C नहीं B 97 में B मदविदिस में सबसे अधीक जनजाती कौन C पाई जाती है तो यह तो आप लोगों को भील ठीक है? 98 में A मदविदिस के पिथम मुख मंत्री रवी संकर सुख्र 89 में D लगाएंगे और 100 हाल ही में किस पूर्व अंतराष्टी मुख्यवाज एवं A.C.I. खेलों के फूर रजट पदक बिजेता का 89 वर्स के आयू में ने दन हो गया डेथ हो गई तो यह थे आपके कैप्टन हरी सींग थापा यानि कि 100 में आप लोग C लगाएंगे तो यह पहला आपका मोडल पेपर था अभी इस तरह के आपके चार और बचे होएं तो उन्हें अभी हम लोग एक एक करके जल्दी ही देख लेंगे